नमस्कार, मैं हूं भुवनेश सेंगर और जुड़ चुके हैं आप MP Tak के साथ। कांग्रेस में एक महिला नेत्री के इस्तीफे से कांग्रेस के सियासत में कुछ देर के लिए भूचाल आ गया। ये महिला नेत्री हैं नूरी खान। जी हां, कांग्रेस की, प्रदेश कांग्रेस की प्रवक्ता हैं, उज्जैन के रहने वाली हैं नूरी खान। और उन्होंने दरअसल एक अपना इस्तीफा दे दिया कांग्रेस के सभी पदों से। खुद उन्होंने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जो इस्तीफा भेजा उसे बाकायदा पोस्ट किया। इस्तीफा उन्होंने कमलनाथ जी के नाम पे लिखा, प्रदेश अध्यक्ष वही हैं, और लिखा कि पार्टी के मेरे सभी पदों से त्यागपत्र को अविलंब स्वीकार करने बाबत यह विषय लिखा। लेकिन जो सवाल उठाया उन्होंने उस इस्तीफे में सवाल उठाया कि पार्टी में अल्पसंख्यकों के साथ भेदभाव किया जाता है। उन्होंने लिखा कि वर्तमान राजनीतिक परिदृश्य में कांग्रेस पार्टी की विचारधारा अल्पसंख्यक समाज के प्रति भेदभावपूर्ण रवैये की है। पार्टी में सिर्फ इस वजह से प्रतिभाओं को मौका नहीं दिया जाता क्योंकि वो अल्पसंख्यक वर्ग से हैं। काफी गंभीर इल्जाम थे। उन्होंने ये भी इल्जाम लगाया कि आप खुद तथ्यात्मक रूप से आकलन करें कि प्रदेश के जिला, तमाम जिलों में जिला कांग्रेस कमेटियों में कितने अध्यक्ष अल्पसंख्यक वर्ग से हैं। ये उन्होंने इस्तीफा दिया और जिस तरीके से उन्होंने इल्जाम लगाए उससे थोड़ी सी सियासी हड़कंप मची। हालांकि इसके ठीक दो घंटे बाद उन्होंने ये कहा कि प्रदेश अध्यक्ष और नेता प्रतिपक्ष कमलनाथ से चर्चा के बाद उन्होंने काफ़ी कुछ मसलों पर जो बात हुई है उसके संतोषजनक हल निकलने के बाद उन्होंने अपने इस्तीफा वापस ले लिया। दो घंटे के भीतर उन्होंने वापस ले लिया, लेकिन दो घंटे तक हड़कंप तो रहा। दरअसल उसके बाद कुछ सोशल मीडिया पे लोग कहने लगे क्या दो घंटे में ही अल्पसंख्यकों को पार्टी में इंसाफ मिल गया तो आपने इस्तीफा क्या दिखावे के लिए दिया था। इसके बाद नूरी खान फेसबुक पर आई, उन्होंने लाइव किया और ये सफाई दी कि उन्होंने अपने मुद्दों की बात उठाई थी। इन सबके पीछे दरअसल सियासत में सब पर्दे के पीछे की कहानी होती है और इसके पीछे दरअसल यह है कि नूरी खान प्रदेश अध्यक्ष पद की दौड़ में सबसे अव्वल थी। कमलनाथ का भी उन्हें समर्थन था, लेकिन मध्य प्रदेश के एक और दिग्गज राजनेता की नापसंदगी के चलते वो महिला कांग्रेस अध्यक्ष बन नहीं पाई। उन्होंने कोरोना काल में काफी संघर्ष किया, उनके जमीनी संघर्ष को सराहा भी गया, इसके बावजूद भी वो महिला कांग्रेस अध्यक्ष नहीं बन पाई। यही बत-, यही वजह है शायद नाराजगी की। बहरहाल तमाम खबरों के लिए आप जुड़े रहिए MP Tak के साथ।